Hello good morning dear students. तो आप वीडियो देख के समझ गए होंगे कि ये वीडियो कौन सा चैप्टर का बनने जा रहा है। तो मैं आप लोगों से बता दूं कि यह class 8 का वीडियो है और वो भी science का है। एक्चुअली कुछ स्टूडेंट्स का डिमांड आ गया, क्योंकि देखिए दरभंगा के मेरे बहुत प्रिय स्टूडेंट्स हैं। दरभंगा के कुछ ऐसे स्टूडेंट्स जो मेरे चैनल को बहुत सपोर्ट किए, वो लोग अचानक एकाएक बायो ये ज्योग्राफी पढ़ने आए और मेरे चैनल को बहुत आगे तक लेके गए। Thank you so much. और उन्हीं में से एक बच्चा आ गए, क्या सर दिल्ली चले गए तो NCERT का लगे इंग्लिश में मैथ्स बनाने। तो मेरे डियर स्टूडेंट्स, तो ऐसा कुछ नहीं है कि मैं इंग्लिश का ही मैथ्स बनाऊंगा और इंग्लिश में ही science पढ़ाऊंगा। मैं पहले भी हिंदी पढ़ाता था और आज भी आपको हिंदी ज़रूर पढ़ाऊंगा। तो आप लोग मैसेज करते रहिएगा, आप लोगों के लिए मैं हिंदी की भी वीडियो लेकर आऊँगा। तो देखिए ये science है और वो भी Hindi medium में मैं science पढ़ाने जा रहा हूँ। इसको देखिए क्या है, एक बार हम लोग पढ़ते हैं। चलिए, कहता है कि हम जानते हैं कि प्रत्येक तत्व गुणों का एक निश्चित समूह है। मतलब कहने का मतलब है कि जो एलिमेंट्स हैं, we know that जितने भी एलिमेंट्स हैं उनके एक निश्चित, उनका जो गुण है, जो उनका प्रॉपर्टीज है, उनका एक समूह है। मतलब प्रत्येक जितने भी एलिमेंट्स हैं उनका अपना प्रॉपर्टीज है, अपना गुण है। अच्छा, तो उस गुण का वो समूह प्रदर्शित करता है। फिर भी इन तत्वों के गुणों में भिन्नताओं के कारण, भिन्नताओं मतलब अलग-अलग, डिफरेंट गुणों में भिन्नताओं के कारण साथ-साथ समानताएं भी पाई जाती है। समानताएं मतलब एकदम इक्वल, ओके। भिन्नता तो है ही, भिन्नता मतलब अलग-अलग तो है ही, लेकिन उनमें कुछ समानताएं भी पाई जाती हैं, ओके, भी पाई जाती है। जैसे समानताएं का मतलब उदाहरण मैं आपको दे रहा हूं, ये हरा मिर्च ले लीजिए और लाल मिर्च लीजिए, दोनों काट के खाइए, दोनों का गुण क्या होगा, तीता लगेगा। गुण तो दोनों का तीता है, तो कुछ समानताएं भी हैं। अच्छा, तत्वों को उनके गुणों में समानताओं और भिन्नताओं पर निर्भर करने वाले अनेक तरीकों से वर्गीकृत कर सकते हैं। मतलब तत्वों को उनके किनके किनके कारण, उनके गुणों में, उनके गुणों में समानता, मतलब जो उनके गुण हैं उनके गुणों में समानता मतलब इक्वलिटी, और भिन्नताओं और अलग-अलग पर निर्भर करने वाले अनेक तरीकों से वर्गीकृत कर सकते हैं, मतलब बांट सकते हैं तत्वों को। सर्वाधिक, सर्वाधिक उपयोगी वर्गीकरणों में से, वर्गीकरणों में से एक तत्व को धातु कहते हैं और दूसरे को अधातु। कहने का मतलब कि जितने भी तत्व हमें मिला हुआ है वो तत्व में कुछ तत्व धातु होते हैं और कुछ तत्व अधातु होते हैं, कुछ Metal होते हैं, कुछ Non metal होते हैं।
तो जितने भी एलिमेंट्स हैं उनको मेटल और Non metal के फॉर्म में वर्गीकृत किया गया है, कैटेगराइज किया गया है, बांटा गया है। अब तक मतलब अभी तक ज्ञात सभी 114 तत्वों में, मतलब 114, 114 एलिमेंट्स में से 24 एलिमेंट्स अधातु, मतलब अधातु जो Non metal है उनका संख्या कितना है 24, Non metal का संख्या कितना है 24, यानी कि 24 तत्व अधातु तथा शेष तत्व धातु के रूप में वर्गीकृत किए जाते हैं। मतलब कि 114 तत्व है, पूरा तत्व कितना 114, 114 में 24 जो है अधातु है, बाकी शेष सब क्या है, बाकी शेष क्या हो जाएगा, धातु हो जाएगा। धातुओं का एक समूह गुणों का एक समूह दर्शाता है, धातुओं का एक समूह गुणों का एक समूह दर्शाता है। मतलब जितने भी धातु होते हैं उनका एक अलग गुण है। धातु का गुण क्या है, अलग है, मेटल का गुण क्या है, अलग है। वही दूसरी ओर अधातुए धा, अधातुए धातुओं के विपरीत गुण प्रदर्शित होते हैं। मतलब कि जो धातु में गुण होता है वो अधातु में नहीं होता है, जो अधातु में गुण होता है वो धातु में नहीं होता है। एगो चोर आदमी एगो शरीफ आदमी, दोनों में अंतर है ना। चोर क्या करेगा, पटाख से कहीं आपके हाथ में फोन देगा, पटाख जहां आप कहीं रखें लेके भाग गया। एगो साथ आदमी बेचारा को कहीं रोड पर फोन मिलेगा तो वो पता करेगा भाई है किसका, किसी का फोन आएगा तो कहेगा हाँ जी देखिए ना ये फोन हमको मिला है इस जगह पे, आप कहाँ हैं, हम आके पहुंचा दे रहे हैं। तो ये हो गया अधातु। अधातु और मतलब कि अधातु नहीं हुआ, एक उदाहरण मैं सोशल मतलब समाज से दिया हूँ कि धातु और अधातु उनके गुण पर ही निर्भर करता है और गुण से ही बांटा जा गया है उनको। दोनों प्रकार के तत्वों को हमारे दैनिक जीवन में उपयोग होते हैं। मतलब धातु का भी हमारे दैनिक जीवन में उपयोग है, हमारे हमारे रेगुलर रूटीन में, मतलब हमारे रेगुलर रूटीन में धातु का भी उपयोग है और अधातु का भी उपयोग है। वे हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं, मतलब धातु जो है हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। देखिए ना, आ, किसी कोई भी सिंगर बनता है तो क्या मन करता है कि भाई पूरा गर्दन में वो चैन पहने। सिंगर आजकल भोजपुरी में बहुत पहनते हैं, भोजपुरी सिंगर बहुत सीक्रेट, मतलब कि गाना हिट हुआ समझ लीजिए गर्दन में सोने का चैन से गर्दन भर देना है। और हिंदी में चले जाइए बप्पी लहरी साहब, तो यही चीज़ है। दोनों प्रकार के तत्वों को हमारे दैनिक जीवन में उपयोग होता है, तो उपयोग तो होता ही है, धातु का भी उपयोग है और अधातु का भी उपयोग है। वे हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति करते हैं। इस अध्याय में हम धातुओं और अधातुओं की सामान्य विशेषताओं और उन उनके विभिन्न प्रकार के उपयोग का अध्ययन करेंगे। तो देखिए इस वीडियो में हम सिर्फ इंट्रोडक्शन जाने हैं, धातु और अधातु का इंट्रोडक्शन। अगला वीडियो इसके आगे का हम टॉपिक लेके आएंगे। ये Bharti Bhawan का बुक है, पाँच छः मिनट का ही वीडियो रहेगा, ज़्यादा बड़ा नहीं रहेगा। बाय बाय, गुड बाय, फिर आएंगे।